नमस्कार साथियो आज मैं जानकारी देने जा रहा हूं एक पेड जिसको बोलता है युकलिप्टस जिसको सफेदे का पेड़ी भी कहते हैं कहीं निलगरी का भी कहते हैं मुझे ध्यान रखना पड़ रहा है सामने क्योंकि एक सांड सामने है तो मुझे उससे भी थोड़ा सा देखना पड़ रहा है बचाओ कि तोर पर तो मैं इस बता रहा हूं कि यह जो मेरे पीछे जब पेड़ देख रहे हैं यह युकलिप्टस का पेड़ है जिसे निलगरी भी कहते हैं और सफेदागा पेड़ कहते हैं इसकी हाइट सबसे लंबा ज्यादा सबसे लंबा पेड अगर हमारे यहां इस उत्तर भा चाहिए इसको लेकिन पांच साल में जब ये पेड त्यार हो जाता है तो अच्छी कीमत भी देता है मैं दिखाऊ आपको देखिए किस तरीके से इकोबिटर का पेड होता है और इस कितना खुबसूरत है नजारा है पक्षी चह चाह रहे हैं तो आज मैं इसको अंदर से फील करने के लिए आया किस तरीके से लगाया है इस फेदे का पेड है जंगल है पहुत अच्छा लगाया है और मैं आया हूँ आज इस प्रकृति की गोद में उसको एसास करने के लिए उसकी प्रकृति का आनल लेने के लिए उसको नजदीक से देखने के लिए और आप लोगों को दिखाने के लिए कि युक्लूटिस का जो पेड है कैसा होता है यह देखिए नंदी माराज बैठे हैं इनी से मैं सिफ्टी कह रहा था लेकिन बैठ गए हैं तो मैं के पास आया हूँ बैठिए बैठिए आराम करिए आप अपना काम करिए हम अपना काम करते हैं यह दो बैठे आराम करिए आराम करिए आराम करिए आराम करिए हैं